बारत माता की मन पर बिराजमान संसद में मेरे साथी और उत्तरप्रदेश भारतिये जनता पार्टी के अध्यक्ष युवा नेता त्रिमान केशो प्रसाज जी मौरिय हम सब के मारदर्शक भारतिये जनता पार्टी के वरिष्ट नेता आदर्णिये डॉक्तर मुर्लिमन और जोशी जी केंद्र में मंत्री परिषत के मेरे साथी साध्वी निरंजन जोटी जी संसद में मेरे साथी स्री ओम जी स्री देवेंद्रसी जी केंद्र में मंत्री परिषत के मेरे साथी सिमान राजी प्रताप रूडी जी विदाय केमं महा सचीव सी सलील विष्णोई जी प्रदेव सचीव सिमान स्वतंत्र देव पतेल जी सिमान वीजय बादूर पाठक जी मानवेंद्रसी जी कॉसलेंद्रसी पतेल बाबुराम निशात सिमधी कृष्णा पासवान जी प्रकाश शर्मा जी सुरेंद्र मैथानी जी अरून पाठक जी राहूल अगनिहोतरी जी सत्यदेव पचोरी जी स्रीमती अनिता गुपता जी सी रगुनंदर भदोरिया जी रामशरन कटियार जी सतीस महाना जी सिमान हर्दवार दुबे जी और विशाल संग्या में पदारे हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों पिछले कुछ दिनों में मुझे उत्तर पदेश में जहां जहां जाने का सवभाज मिला है मैं देख रहा हूँ उत्तर पदेश में परिवर्तन की लहर नहीं परिवर्तन की आंधी चल पड़ी है ऐसा लग रहा है कि आने वाले चुनाव में उत्तर पदेश का हर नागरीक परिवर्तन का संकल्प पुर्ण करने के लिए जी जान से जुट गया है भाईयो बहनो आपके बीच आने से पहले मुझे भारत सरकार के कारकम में सरीख होना था यही पर पास में ही उस कारकम का समारो था अनेक प्रकार की नई योजनाएं खास करके उत्तरप देश के नवजवानों के लिए देश के नवजवान जिसके पास उर्जा है ऐसे उर्जावान नवजवानों के हात में अगर हुनर आ जाए तो मेरा देश का उर्जवान नवजवान पूरे भारत को नई उर्जा दे सकता है नई गती दे सकता है विकास की नई उडान दे सकता है और इसलिए आज यहाँ पर स्कील डेवलप्मेंट के अनेक योजनाओं का आरंब किया है पूरे देश में भी अनेक कायरकमों को आज लॉंज किया गया देश और दुनिया में आने वाले दिनों में जिनके पास युवा धन है युवा शक्ती है वे विश्व में अपनी तांकत दिखा सकता है अपना अस्तीत्व दुनिया के लिए उपकारक सिद्ध कर सकता है भारत आज सवभाग्य साली है कि भारत के पास 35 से कम आयू की संख्या 65 प्रतीशत से जादा है जो देश नवजवान हो जेश देश के पास उरजावान युवा हो वह देश दुनिया के सामने अपनी तांकत का परीचे करवा सकता है लेकिन वो तब संबव होता है जब उसके हाथ में हुनर हो काम का आउसर हो देश में गती हो विकास की उड़ान हो तो भायो बहनो भारत में गरीबी को खत्म करने में देर नहीं लग सकती भायो बहनो ये तांकत मेरे देश के युवा में है आज हमने गेस पाइपलाइन का भी लोकारपन किया बिजली के लिए एक सब्स्ट्रेशन का भी लोकारपन किया एक प्रोजेक्ट एक प्रकार से उर्जा के प्रोजेक्ट है एनर्जी के प्रोजेक्ट है ये प्रोजेक्ट भी आर्थिक बदलाव लाने में उर्जा का काम करते हैं भायो भनो आपने देखा होगा ये उत्तर प्रदेश का अधिकार है ये उत्तर प्रदेश का गवरव है कि उत्तर प्रदेश ने देश को स्थीर सरकार देने में बहुत बड़ा योगदान दिया है तीस साल तक देश में स्थीर सरकार नहीं थी समझोते से गाड़ी चल रही थी निलने नहीं होते थे पुरी देर एक को समालो तो दूसरा नाराज दूसरे को समालो तो तीसरा नाराज वो अपनों को समालने में लगे भी देश को समाले के लिए उनके पस समय नहीं था देश को समाले के लिए उनकी प्रायोरिटी नहीं भाई यो भैनो आज दिलनी में आपने ऐसी सरकार बनाई है जो सरकार गरीबों को समर्पी थै पहले दिन से हमने जो जो योजना लाए है वो सारी योजनाएं इस देश के गाउं, गरीब, किसान, बलीद, पीडीद, शोसीद, वंचीद, माताए, बहने, युवा उनी के जीवन में बडलाव लाने के लिए हमारी सभी योजना एक केंद्री था, मैं हरान हूँ, एक तरफ हम देश को ब्रश्टा चार से मुक्त कराने की लड़ाई लड़ रहे हैं, काले धन से देश को मुक्त कराने की लड़ाई लड़ रहे हमारा एजन्डा है प्रश्टा चार बंद हो, हमारा एजन्डा है काला धन बंद हो, लेकिन उनका एजन्डा है साउसद बंद हो, साउसद बंद हो, साउसद बंद हो, पूरा महिना साउसद चलने नहीं दी, यह साउसद क्यों चलने नहीं दी भाई, पार्लामेंट में चर्चा क्यों नहीं की, राश्पती के कहने के बाद भी होहला करते रहें, नारे बुलाते रहें, यह इसलिए करते थे, कि जिन मुद्दों पर सरकार चर्चा चाहती थी, इससे वो भाग रहे थे, डर रहे थे, अब तक जिनों ने सरकारे चलाई हैं, उनके लिए हिसाब देना जरा, महंगा पड़ रहा था, और इसलिए संसद मैं होहला करो, नारे बाजी करो, स्पीकर महोदा उपर कागज के टुकड़े फैको, यही काम करते रहें, अरे मुनसीपालिटी में चुने हुए लोग भी, ऐसा व्यहवार करने से पहले, पचास बार सोचते हैं, देश की संसद को, उसकी गरिमा को, अपने राजनितिक स्वार्त के लिए चोट पहुंचाने का प्रयास, मेरे देश वाचियों, यह बाते सामान्य नहीं है, गंबीर है, देश वाचियों को समझ रहा होगा, संसद पहले भी रुकती थी, संसद में पहले भी रुकावटे आती थी, लेकिन तब रुकावटे आती थी, क्योंकि विरोधी दल, मिलकर के, बेइमानों के खलाब लड़ाई लड़ना चाहते थे, गोटालों को उजागर करना चाहते थे, गोटाले बाजों को सजा मिले इसकी मांग कर रहे थे, और इसलिए कभी कभी संसद में वहधान आते थे, पहली बार, पहली बार देश में ऐसा हुआ, कि बेइमानों की मदद करने के लिए, कुछ लोग संसद में नारे बोल रहे थे, सरकार, सरकार बेइमानों को ठिकाने लगाने में लगी थी, विरोधी दल, बेइमानों को बचाने के लिए एक जूट हो रहे, देश, देश आज दो हिस्सों में बटा हुआ है, एक तरफ मुठी भर वो नेता है, जो काले धन को, प्रस्टाचार को, बेइमानी को बचाने में लगे हुए है, और दूसरी तरफ पूरा हिंदुस्तान है, जो इमानदारी की रास्ते पर चलने के लिए कुछ भी सहने को तैयार है, भाईयो भेना, ये प्रस्टाचार, ये काला धन काला मन काला करोबार, यही है, जिसने मद्यंबर का सोशन किया है, और गरीबों के हक को छीना है, भाईयो भेनो, आज दिलनी में ऐसी सरकार बैठी है, जो गरीबों को हद दिलाना चाहती है, जो मद्यंबर को सोशन से मुक्त कराना चाहती है, जो देश पर इमानदारी के रास्ते पर आगे बढ़ना चाहती है, और देश्वासी जिस इमानदारी के लिए पहचाने जाते हैं उसको ले करके एक नई ताकत खड़ी करना चाहती है लेकिन भाईयो भहनो जिनको आदत बेईमानी की पड़ी है जिनको आदत गलत काम करने की पड़ी है उनसे अब देश ज्यादा अपेक्षान नहीं कर सकता है और इसलिए मेरे प्यारे देश भातियों मेरे प्यारे भाईयो बहनों यह परीवर्तन की आख यह परीवर्तन की ललक पूरे उत्तर प्रदेश में परीवर्तन की आदी क्यों आई है यहां के लोग गुन्डा गर्दी से तंग आ चुके हैं तंग आ चुके हैं हर कोई गुंडा गर्दी कर रहा है सरकार में बैठे लोग गुंडा गर्दी करने वालों को सह दे रहे हैं वायो तो सामान ने मानवी जाएगा कहा उसका मकान छिल ले उसकी जमीन छिल ले वो जाएगा कहा भायो भना जब तक लख रहा हूं मैं सरकार नहीं बदलोगे ये गुंडा गिर्दी करने वाले ठिकाने नहीं लगने वाले सामान ने मानवी को परिशान करने वाले लोग चुप बचने वाले नहीं हैं और इस चुदाओं में भी ये गुंडा गिर्दी पालने वाले और गिंडा गिल्दी करने वाले बेखोफ हो करके चुदाओं में अना अपसना आप सब कुछ करने पर तुले होंगे लेकिन इमानदारी के रास्ते पर चलने वाला हिंदुस्तान का नेक दिल इंसान उत्तर प्रदेश के भविशे के लिए संकल्प बदो करके परिवर्तन लाकर के रहने वाला है ये मैं हमारे देश के चुनाव आयोक का भी अभिनिंदन करता हूं उन्होंने देश के राजरितिक दलों को भी काले धन से मुक्ति के लिए आवाहन किया है बारतिये जन्ता पार्टिस का स्वागत करती है भाईयो बेनो संसथ के सत्र के पहले आल पार्टी मिटिंग में सभी राजरितिक दलों के सभी वरिष्ट नेताओं के बीच मैंने उनके सामने आगरत से कहा था कि देश इमांदारी चाहता है देश इमांदारी के रास्ते पर आगे बढ़ना चाहता है राजरितिक दल राजनेता उनके प्रती जन्ता के दिल में अविश्वात भना पड़ा है लोग कंत्र में हम राजनेताओं की राजनीतिक दलों की जिम्मेवारी है कि हम जन्ता को इमांदारी का विश्वात दिलाएं और मैंने कहा था कि इस बार संसद में हम खुल करके चर्चा करें दो विश्वाव पर खुल करके चर्चा करें कि ये पॉलिटिकल पार्टिया राजनीतिक दल उनको चंदा कैसे मिलना चाहिए ये चंदे का हिसाब किताब कैसे होना चाहिए देश की जनता के सामने ये चंदे के सबन में राजनितिक दलों पे जो उंगलिया उठी रही है क्या देश की जनता की चाक आंचा के नुकोल हम मिल करके कोई रास्ता खोच सकते के नहीं खोच सकते ये बात मैंने आल पार्टी मिटिंग में कही थी और मैंने आगरा किया था कि सदन मैं इसकी चर्चा होनी चाहिए मैंने दूसरी बात कही थी जो हमारे देश के आदर्ण ये राष्पती जी ने भी अभी उसका उलेख किया आदर्ण ये प्रणों मखर जी ने कहा कि हमारे देश में लोग सभाव और विदान सभाओं के चुनाओ अलग अलग होते हैं उसके कारण देश पर बहुत बड़ा बोज पड़ता है काले धन के कारोबार को अवसर मिल जाता है क्यों ने देश में लोग सभाव और विदान सभाओं के चुनाओ साथ साथ कराने का बाता बरन क्यों ने बनाया जाए विवस्ता क्यों ने खड़ी की जाए आए दिन चुनावों के कारण गावं गावं में तनावप पैदा हो जाता है सारी विकास की यात्रा रुक जाती है अगर पांच साल में एक बार चुना हो पांच साल सब सरकारे जो भी चुन करे आए वो काम करे मैंने सबी पार्टियों को कहा था उस पर भी चर्चा होनी चाहिए लेकिन सदन चलने नहीं दिया गया क्योंकि ये दोनों बाते ऐसी थी कि जिस से ये चर्चा में भाग लेना नहीं चाहते थे भाईयो बैनो मैं इलक्षन कमिशन से फिर से आगरा करता किस बात को आगे बढ़ाए देश के राज नितिक दलों पर दबाओ पादा करे सबसे मिलकर के चर्चा करके करे और हमारी सरकार जो फासला होगा जो जन्ता के हित में होगा इमानदारी के पक्ष में होगा उसको तुरंत लागू करने के लिए प्रतिबत है ये में विस्वाद दिलाना चाहता है भाई योबहना ब्रस्टा चार और काले धन के खिलाब लड़ाई हर प्रकार से हमें जीतनी है ब्रस्टा चार और काले धन से देश को मुक्त कराना है हमारे देश की बरवादी के मूल में यही बिमारी है जिसने गरीब को गरीब रहने के लिए मजबूर किया है और इसलिए भाई योबहनो आवशक है कि हम इस लड़ाई में एक सिपाई बन करके देश के उजवल भविश्य के लिए काम करें भाई योबहनो आठ नवेंबर को हम ने नोट बंदी का निरने किया आप जानते हैं कैसे कैसे लोगों के पसी ने छुट गए जिन्होंने गरीबों का लूटा है वे आज परेशानिया जेल रहें रास्ते खोज रहें गरीबों के घर जाकर के कतार लगा के खड़े हो गए थे कि मेरे पैसे हैं कुछ तुम रख लो बैंक में जमा कर दो ताकि मैं बच जाओं कि भाईयो भनो जब हजार की नोट थी तो सौ की नोट को कोई पूछता नहीं था अब हजार और पांसो की चले गई तो सौ वालों की ताकट बढ़ गई वो भी जिन्द जब बड़े बड़े लोगों की पूछ होती थी छोटे लोगों को पूछता नहीं था अब छोटी नौड भी पूछी जाती है पूजी जाती है छोटे लोग भी पूछे जाते है पूजे जाते है ये बल्लाव आया है भाईयों भाणो कॉंग्रेट पार्टी 35 साल पहले जो कानून बनाया था पॉलिटिकल पार्टीों की हिजाब किताब के सबस्द में हमारी सरकार ने उसमें फुल स्टॉप कॉमा को भी हात नहीं लगाया है और कल मैंने देखा कॉंग्रेट के ने आफ में बद्धाम करने के लिए उछल पड़े हैं मैं जरह कॉंग्रेट वालो को याद कराना चाहता हूं कॉंग्रेट पार्टी के लोग सीजनात तान करके मीडिया के सामने बोलते थे बेश शर्मी के साथ बोलते थे जब सिताराम केसरी कांग्रेस पार्टी के कोशाचक्ष हुआ करते थे पर्मेनेंट कोशाचक्ष थे और सिताराम केसरी कैसे कोशाचक्ष थे तो खुद कांग्रेस के लोग बोलते थे न खाता न वही जो केशरी कहे वो ही सही न खाता न वही केशरी कहे वो ही सही यह तो उनके हिसाब किताब के तरीके थे देश की जनता को कभी हिसाब न देना आ ब्रसाचार पन पर तो पनप देना कि खुद के फाइदे में जो हो वो करते रहना इसी का परणाम है कि देश तबाह हो गया है भाई भाई यो भनो हम विकास की नए उचाईयों पर देशकों ले जाना चाहिए आप मुझे बताइए आजाजि के सतर साल बाद उत्तर प्रदेश में इतनी सरकारे आके गई कि इतने सारे प्रधान मंत्री बने उत्तर प्रदेश से उसके बावजुद भी उत्तर उत्तर प्रदेश में करीब करीब 1500-1600 गाव ऐसे हैं जहां पर 21 सदी में भी बिजली का खंभा नहीं पहुचा, बिजली का तार नहीं पहुचा, बिजली का लट्टू नहीं लगा। क्यों भाई, मेरे उत्तर प्रदेश के उन 1500-1600 गावों का क्या दोश हैं, कि उनको अठारवी शताबदी में जीने के लिए मजबूर किया गया, क्या कारण है, भाईयो बेहनों मैंने लाल के लिए पर से आवहन किया था पिछले वर्स, और मैंने कहा था एक हजार दिन में हिं इंदुस्तान के जो 18,000 गावों, जिसमें उत्तर प्रदेश के 1500-1600 गावों हैं, एक हजार दिन में मैं बिजली पहुँचा दूँगा, भाईयो बेहनों, आज आज बड़े संतोष के साथ मेरे उत्तर प्रदेश के भाईयो बेहनों को मैं कहना चाहता हूँ, जो 1500-1600 बाकी रहे हैं, बाकी गावों में बिजली पहुच गई, लोगों ने बिजली घरों में लेना शुरू कर दिया, भाईयो बेहनों, जो 70-72 गावों बाकी रहे हैं, उसमें भी 50 गावों ऐसे हैं, जहां कोई लोग ही नहीं रहते, जिर्फ कांगेज पर गावों का नाम बचा एक प्रकार से सिर्फ 20-22 गावों बाकी हैं, जिसका काम तेजी से चल रहा है, अगर यहां की सरकार रुकावट न डाले, तो वो काम भी बहुत तेजगती से पुरा कर देंगे, ये मैं हिसाब आपको दे रहा हूँ, भाईयो बहनों, एक समय था, गैस का कनेक्शन लेना हो, गैस सिलिंडर लेना हो, तो कितने पापड बेलने पड़ते थे, ये माता ये बहनों ने तो कभी सोचा भी नहीं था, गरीब मा बहनों ने, कि कभी उनके घर में भी गैस का चूला होगा, गैस का सिलिंडर होगा, और फटाक से खाना पका करके, औ पोजी रोटी कमाने के लिए जा पाएंगे कभी सोचा तक नहीं हमने बिड़ा उठाया है तीन साल के भीतर-भीतर हिंदुस्तान के गरीब परिवारों में गैस का करेक्शन देना गैस का सिलेंडर पहुचाना और लकडी के चूले से सहेग बरवाद हो रही मा बहनों को बचाने का हमने बिड़ा उठाया है और आज अकेले उत्तर पुदेश में लाखों परिवारों में कोई प्रस्टाचार की शिकायत नहीं है कोई बाई बती जयवाद की शिकायत नहीं है कोई जाती बाद की शिकायत नहीं है जिसका भी नाम गरीबी की रेखा के नीचे रेकॉर्ड पर लिखा है 35 लाज से जादा लोगों के घरों में गैस का कनेक्शन पहुँच गया गैस का चूला जलने लग गया बच्चों को अच्छा खाना मिलना चुड़ू हो गया भायो भनो अगर काम करना चाहे तो काम कैसे हो सकता है इसका ये उदाहन आप दे सकते हैं भायो भनो ये उत्तरपदेश कोई साल ऐसा नहीं जाता है जबकि गन्ना किसान परिशान न होता हो मिले समय पर चालू ना हो ना गंदा किसानों को पैसा नहीं मिलना मिले देर से चालू करने के कारण गंदे का वेट कम होता है मिलों वालों को मुनाफ़ होता है पहली बार भाय भनो समय पर मिले चालू हुई है और गंदा किसानों के 2013-14-15 में जो बकाया राची 20-22,000 करोड थी उसको भुक्तान करने में हमारी सरकार ने सभलता पाई है भाई यो बैनो ये काम होता है और इसलिए हम देश के किसान को भी तांकत देना चाहते Soil Health Card, यूरिया का निम कोटिंग आप जानते हैं यूरिया का क्या उप्योग होता था मैं जब दिल्ली वालों को कहना चाहता हूँ दिल्ली वाले बड़े चाओ से जो दूद पीते थे ने उनको पता भी नहीं चलता था कि सही में गाई या भैस का दूद कौन सा है और यूरिया से बना हुआ सिंथेटिक दूद कौन सा है पता तक नहीं चलता यूरिया का उपयोग खेत में किसानों को मिलने के बजाए देश के बरबात करने पर तुले हुए मुठी पर लोग उसमें से सिंथेटिक दूद बना करके दिल्ली के लोगों तक पहुँचा देते थे अब हमने यूरिया का नीम कोटिंग कर दिया अब यूरिया का नीम कोटिंग करने के कारे उसका सिरफ एक ही उपयोग हो सकता है और वो जमीन में खेत में डालने के जिवाए कोई उपयोग नहीं हो सकता है बताईए मेरे भाईयो बहनो करोडो करोडो बच्चों की जिंदगी हमने बचाई की ने बचाई बताएए ने gonna काना का निम कोटिंग यूरिया का नीम कोटिंग सिंथेटिक दूद बनाने वालों के धंदों पर चोट पहुँचा दी अर देश के करोना बच्चे जिनको इस प्रकार का यूरिया से बनावा दूद पिलाने के लिए मजबूर किया जाता था उन बच्चों की जिन्द की बचाने का काम एक निर्ड़े समने कर लिया है भाई इस नोट बंदी भी ऐसी है एक निर्ड़े से अच्छो अच्छों का खेल खतम हो जुका है कुछ लोगों को लगता था कि बैंक में पैसे डाल दिये तो सफेद हो जाएंगे ये गलती कर गए उनको पता नहीं था ये सरकार इमानदारी की सरकार है इमानदारी के लिए सरकार है इमानदारों के कारण ये सरकार है और इसलिए जो सरकार इमानदारों के कारण हो जो सरकार इमानदारी के लिए हो, जो सरकार इमानदारों के लिए हो, उस सरकार को कम बता किये, कम बता किये, फस गए, उनको लग रहा था, अब हमने टेकनोलोजी से ढूंड रहे हैं, कहां से रुपी आया, कब आया, वो आया था, वो कौन था, CCTV केमरा में देखा जा रहा है, और आपने देखा होगा दमा दम रुपी पकड़े जा रहे हैं, पहले कभी ये द्रश्य देखा था, पहले कभी देखा था, ये लूटने वालों पर हाथ लगाने की किसी की ताकत थी? भाईयो भना, आध हिंदुस्तान के हर कौने में, जिन्नों ने देश के गरीबों के साथ खिलवार किया है, उनका हिसाब मैं चुबता कर रहा हूं, भाईयो, मैं जानता हूं, इनकी ताकत कितनी है, जो लोग इतनी तांकत रखते हैं बैंक के अपसरों को भी खरीच सकते हैं भाई यो भनो वो कुछ भी कर सकते हैं लेकिन मेरे देश वासियो ये लड़ाई देश के इमानदारों की लड़ाई है देश के गड़ीमों की लड़ाई है और ये सरकार ये लड़ाई जीत करके रहने वाली है क्योंकि देश देश इमानदारी की लड़ाई जीतना चाहता है मेरे भाईयो बेहनों ये बात मैं बली भाती जानता हूँ इतना बड़ा देश, इतनी बड़ी जन संख्या, इतना बड़ा कारोबार नोटों का और इतना बड़ा निर्णए लोगों को क्या कुछ सहना पड़ा है इसका मुझे पूरा अंदाज है मेरे देश स्वाचियों ने ये जो कुछ भी सहा है देश के उजबल भविश्य के लिए सहा है मेरे देश स्वाचियों ने आठ नमंबर से आठ तक बाती बाती के कस्ट जेले है लेकिन मेरे देश स्वाचियों आपने जो कस्ट जेला है वो अपने स्वार्थ के लिए नहीं जेला है देश के स्वार्थ के लिए जेला है देश की भनाई के लिए जेला है और इसलिए भायो भनो आपको कभी निराश होने का आउसर नहीं आएगा क्योंकि इसके साथ इमानदारी है, पवित्रता है, प्रामानिता है भायो भैनो मैंने पहले दिन से कहा है कि 50 दिन तक एक कठिनाई, भाती भाती की कठिनाईया आती रहेगी कभी कम दिखती होगी, कभी बड़ती दिखती होगी, 50 दिन तक एक होने वाला है, यह मैंने पहले दिन कहा था और 50 दिन के बाद यह कठिनाईया बढ़ना बंद कर रहेगी, बढ़ नहीं पाएगी, कठिनाईया कम होने की शुरुरुबात हो जाएगी, ये मैंने पहले दिन कहा था, आज दुबारा कह रहा हूँ, भाई यो भनो, जो लोग एटीम के उपर कतार लगा के खड़े रहते हैं, जो लोग बैंक में पैसे लेने जाते हैं, मैं जड़ा हमारे विरोजियों से कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ, एक तरब वो कहते हैं, खाता ही नहीं है, दूसरी तरब कहते हैं, कि लोग बैंक में पैसे लेने गरीब आदमी जाता है, उसको पैसा नहीं मिलता है, भाई एक जित तो सच बताओ, एक तरब कहते हो गरीब का खाता नहीं, दूसरी तरब कहते हो गरीब पैसे लेने जाता है, बिलता नहीं, जनता क गुम्राह करने जूट क्यों भोलते हो ये लोग जब मैं कहता हूँ डिजिटल ऑनलाइन लेस कैस नीड़ बेट कैश भाईयो बेनो एक जमाना था बड़ा चांदी का रुपिया होता था तभी बाजार में चलता था बदलते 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 कागज की नोट तक रुपिया आ गया भाईयो बेनो अब तो वगत वो आया है कि हाथ लगाए बिना भी मोबाईल फोन से रुपियों का कारोबार किया जा सकता है आपकी मोबाईल फोन ही आपकी बैंक बन जाती है चाए पींगर के मोबाईल फोन से पैसे दिये जा सकते है चाएं पीनेवाले से मोबाईल पैसा लिया जा सकता है नोटों के बिना किया जा सकता है। जब मैं यह बताता हू。 तो यह लोग क्या कहते हैं؟ कर इस देश में कहां लोगों के पान – मृबाइल फोन है। इस देश में कहां यह हैं? यही लोग! positioned dire. हर चुनाॉं में यह बाशन देते थे कि राजिव गांधी प्रधान मंत्री थे वो हिंदुस्तान में कॉंप्यूटर यूग लाए राजिव गांधी प्रधान मंत्री थे इस देश में मोबाइल फोन लाए राजिव गांधी प्रधान मंत्री थे इस देश के गरीगों के हाथ में उन्होंने मोबाइल फोन दे करके एंपावर्मेंट किया यहीं पाशन यह लोग करते थे लेकिन अब जब मैं कह रहा हूँ कि मोबाइल फोन को बैंक बना दो तो कहते हैं मोबाइल फोन ही कहां कि गरीब के पास मोबाइल है कहां कि इतना जुड़ बोलते हो आप लो यहीं लोग करों पिटते थे कै राजिव गांजी ने मोबाइल फोन दिया अम मैं कहता हम मोबाइल फोन का बैंक मिेगा तो कहते हैं मोबाइल फ्ोन थे आप इनको पहचा लोए कितना जूट बोलते हैं ये लोग गुम्रा कैसे करते हैं लोगों को भड़काने का काम कैसे करते हैं भाई यो बैनों ये सरण कारोबार है और बारत सरकार ने देश के गरीबों के लिए एक बहुत अच्छी योजना बनाई हैं मैं ये योजना आपको बताता हूँ आप गरगर पहुंचाओगे गरगर पहुंचाओगे जोर से बताईए गरगर पहुंचाओगे हर दुकानदार को पहुंचाओगे गाउं गाउं पहुंचाओगे पक्ता पहुंचाओगे भारत सरकार ने ये ओनलाइन पेमेंट के लिए इवालेट के लिए डिजीटल करंसी के लिए मोबाईल बैंक के लिए एक बहुत बड़ी योजना बनाई है 25 डिसेंबर क्रिश्मस की गिप के रुप में इसकी शुरुवाद होने वाली है और योजना ये है कि 8 नमेंबर से अब तक 25 तारिक तक अगर आपने अपने डेविट कार से क्रेडिट कार से कोई खरीदी की होगी तो उसका एक विशिष्टन नमबर जनरेट होता है इन सारे नमबरों का 25 तारिक को ड्रो निकलेगा इनाम का ड्रो निकलेगा और 15,000 कम नहीं 15,000 लोग जिनका नमबर लगेगा उनके खाते में सरकार की तरब से 1000 रुपया जमा हो जाएगा ये कम हर दिन होने वाला है एक दिन नहीं हर दिन होने वाला है सो दिन तक चलने वाला है मतलब की हर दिन नए 15,000 लोग जिसको एक बार मिल जाएगा उसको दुबारा नहीं मिलेगा हर दिन 15,000 लोगों को एक-एक हजार रुपया उनके खाते में जाएगा सौ दिन में 15 लाख परिवारों में एक-एक हजियार रुप्या पहुंच जाएगा दूसरा साथ दिन के बाद 30 दिसंबर को एक बड़ा ट्रो होगा जिसमें लाखों रुप्या के इनाम दिये जाएंगे और तीन महने के बाद 14 एप्रील जॉक्तर बाबा साथ आम वेड़कर की जन्म जहनती पर एक बंपड ड्रो होगा और आठ नमेंबर से लेकर के 14 एप्रील तक जिसने भी इस प्रकार से कारोबार में खरीद विक्री की होगी उनको करोडो करोडो रुप्यों का इनाम दिया जाएगा भाई ये तो हो गया ग्राहक के लिए लेकिन दुकानदार के लिए भी इनाम है जो दुकानदार ये मोबाईल फोन से माल बेचता है देबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से माल बेचता है उसका भी अलग नमबर निकलेगा और उसका भी ड्रो होगा और हर सब्ता उसको हजारो रुप्यों के इनाम दिये जाएंगे ये हर सब्ता होता रहेगा व्यापारियों को भी इनाम मिलेगा ग्राहक को भी इनाम मिलेगा लेकिन ये इनाम बड़े लोगों के लिए नहीं है यह इनाम छोटे लोगों के लिए है जो 50 रुपिये से ज़्यादा खरीच करता है और जो तन 3,000 रुपिये से कम खरीचता है उसी को इसका लाब मिलेगा 3,000 से ज़्यादा कमा खर्च करने बाले को इनाम की जरुवत नहीं होती है यह गरीब के लिए है उसी प्रकार से दुकानदार जिसका साल भर का कारोबार 2 करोड रुपिये से कम है उस दुकानदार को ही नाम मिलेगा बड़े बड़े अर्बो खर्बो रुपियों के दुकानदारों को इसका लाब नहीं मिलेगा छोटे छोटे लोग दो भी होगा मोची होगा, दरजी होगा, दूद बेचने वाला होगा, चाय बेचने वाला होगा, कपड़े बेचने वाला होगा, किराने बेचने वाला होगा, बिस्किट बेचने वाला होगा, छोटे-छोटे लोग, ऐसे छोटे-छोटे दुकानदारों को यह इनाम मिलने वाला है, और इ कोशिस करेगा आपके गाउं में भी नाम आए आपके गाउं के लोग भी मोबाइल फोन से खर्च करनी की आद़त डाले व्यापारी भी मोबाइल फोन से लेंदेन करना शुरू करें आप देखिए प्रस्टाचार और काले बाजारी करने वालों के दिल समात हो जाएंगे नहीं आएगी फिर से इस देश में ब्रस्टाचार के खेल नहीं हो पाएंगे ये काम हम सब को मिल करके करना है भाई यों बेहनो मैं आज इस कानपूर की धरती से देश सबास्यों को रिदेश से अभिनंदन करना चाहता हूं ये लड़ाई जीतन हम इसलिए रहे हैं क्योंकि देश के करोडो करोडो लोगों ने आशिरवाद दिये है इमानदारी की लड़ाई आगे इसलिए बढ़ रही है कि करोडो करोडो गरीब देश सबास्यों ने मध्यम बर्गीये लोगों ने इमांदार लोगों ने देश के लिए कस्ट जेला है गंटों तक कतार में खड़े रहे लोगों ने आकर के उनको उक्साने की कोशिच की राजी नेताँ ने भड़काने की कोशिच की बाती बाती की बाते चलाई गई लेकिन तश्मीर से कन्याकुमारी अटक से कटक, पोरा हिंदुस्तान इमांदारी के साथ ख़ड़ा रहा, इससे बड़ा किसी देश का सौभाग नहीं हो सकता भाईयो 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 भाईयो, मैं बिडिया के मित्रों से भी आगरा करता हूं मैं पत्रकारी ता जगत से भी आगरा करता हूं मैं इंटलेक्ट चुल वर्ड से भी आगरा करता हूं लिखने पढ़ने की ताकत वालों से भी आगरा करता हूं आप दुनिया को बताओ आप दुनिया को बताओ यह सबासो करोर का देश कई लोग ऐसे हैं जिनको है गरीबी है उसके बावजुद भी सवासो करोड का देश इमानदारी की लड़ाई के लिए कस्त्र जेलने के लिए तैयार हुआ है यह दुनिया के लिए बहुत बड़ी खबर है बहुत बड़ा अजूबा है दुनिया में कहीं यह संभव नहीं हो सकता जो मेरे देश वास्य जोने करके दिखाया है उनके जितने गीदगाए उतना कम है उनके जितने गुनगान करे उतना कम है दुनिया को बारत की ताकत का परिचा कराए उतना कम है और इसलिए मैं बुद्धी जीवियों से कहना चाहता हूं कि बारत के गरीब ने बारत के अनपड़ व्यक्ति ने बारत के इमानदार व्यक्ति ने जो ताकत दिखाई है उससे जराद दुनिया को परिचे करवाईए ये मेरे देश की ताकत है इसी ताकत से देश आगे बढ़ने वाला है भायों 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 जब अच्छा करते हैं तो तब करना पड़ता है तब अच्छा करनी पड़ती है और तब जेलना भी पड़ता है मेरे देश भास्यों ने अद्बूत कमाल की है भायों अद्बूत कमाल की इतियास इत्यास इस घटना को इस लिए याद महीं करेगा कि कौन प्रद्छान मंत्री था और किस ने निनने किया था इतियास इस गटना को इस रुप में देखेगा कि सबासो करोर का देश इमानदारी के लिए कैसे खड़ा हो गया था यह इतियास दर्जित करने वाला इस लड़ाई का विजए किसी प्रदान मंत्री का नहीं है इस लड़ाई का विजए किसी दल का नहीं है इस लड़ाई का विजए किसी सरकार का नहीं है ये लड़ाई का विजए इमानदार देश सबाथियों का विजए है इमानदारी का विजए है इमानदारी पर देश को आगे ले जाने की लड़ाई का विजए है और इसलिए बेरे पहरे भाईयों बहनों, आपने जो असिरवाद दिया है, इसको मैं शत्त शत नमान करता हूँ. मुझे फिर एक बार भाईयों बहनो मुझे बताईए हाथ उपर करके बताईए इमान दारी की लड़ाई लड़नी चाहिए के नहीं लड़नी चाहिए बे इमानी खत्म होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए बरसा चार जाना चाहिए के नहीं जाना चाहिए आप मुझे दोनों हाथ ऊपर करके आशिरबाद दीजिए आप मुझे आशिरबाद दीजिए आप ही की ताकत के बदॉलत यह देश जितने वाला है यह देश इमानदारी के रास्ते पर चलने वाला है नहीं हम बन्हों कर आगे बड़े और जो सपना ले करके निकले है उस सपने को पूरा करके रहे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आपका मैं आपका बहुत बहुत अभारी हूँ